हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो दोस्तों, आज के दिन का आखिरी वीडियो है एंड इसमें हम लोग कवर करने वाले यस कल के दिन जो बाजार स्टार्ट होगा तो कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट स्टॉक्स है जिनके ऊपर बाजार का ज़्यादा फोकस रहेगा, उनसे रिलेटेड बातचीत यहाँ पे होने वाली है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो रहेगा NIFTY के ऊपर फोकस कि कैसा चलेगा करके, क्योंकि फ्राइडे के दिन तो अमेरिकन बाजार ने बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे दिखाया है, तो क्या वो यहाँ पे NIFTY को भी अच्छा खासा फ़ायदा दिला पाएगा, गैप अप करा पाएगा एंड उसके बाद बाजार कैसा चलता है उसके ऊपर तो फोकस यहाँ पे रहने वाला है। प्लस उसी के साथ साथ कल के दिन की बात करें, मतलब सैटरडे के दिन की बात करें, तो अभी मैंने जिससे रिलेटेड वीडियो भी बनाया था कि पीयूष गोयल जी ने बोल दिया कि कनाडा के साथ थोड़े से रिश्ते खराब होते हुए देखने को मिल रहे हैं। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की बात करें तो बातचीत भी रुकते हुए देखने को मिल चुकी है, तो ऑब्वियसली ये एक अच्छी खबर तो यहाँ पे नहीं है। तो इस चीज़ के चलते भी बाज़ार के ऊपर क्या कोई इंपैक्ट पड़ेगा वो एक देखने वाली बात रहेगी। हाँ, सीरियस इंपैक्ट की अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो ऑब्वियसली उसके लिए हम लोग को तो जो कैनेडियन पेंशन प्लान का जो फंड यहाँ पे रहता है, इन्वेस्टमेंट फंड, तो उसके ऊपर फोकस रखना पड़ेगा कि वहाँ पे अगर कोई हलचलें हो जाती है, वहाँ से अगर कोई खबरें निकल कर आ जाती है कि अगर माहौल बहुत ही ख़राब अगर हो जाता है, देन फिर भविष्य में हम कह सकते हैं कि थोड़ी बहुत दिक्कत यहाँ पे हो सकती है, क्योंकि उनका बहुत ही हेवी इन्वेस्टमेंट हमारे बाज़ार में देखने को यहाँ पे मिल जाता है। ठीक है, तब तक अगर देखा गया तो थोड़ा बहुत हम कह सकते हैं ओके ओके परफॉर्मेंस देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे कल के दिन हैवेल्स इंडिया की ओर अच्छा खासा फोकस रहने वाला है। सो ऐसा क्यों? क्योंकि अगर देखा गया जो सैटरडे संडे हम लोग को देखने को मिला था तो उसके बीच में एक खबर आते हुए देखने को मिली जो कि अच्छी नहीं है। डीआरआई की बात करें, directorate of revenue intelligence, so DRI की बात करें दोस्तों तो उन्होंने हैवेल्स इंडिया के जो कॉर्पोरेट ऑफिस है वहाँ पे कुछ सर्च ऑपरेशन कंडक्ट किए थे। ठीक है, सर्च ऑपरेशन मतलब ऑब्वियसली कोई ना कोई एलिगेशन यहाँ पे लगाए जाते हैं। एलिगेशन लगना मतलब वो प्रूव होना नहीं होता है। तो एलिगेशन की अगर हम लोग बात करें तो आप देख सकते हो misclassification in import of heating element, इससे रिलेटेड कोई तो यहाँ पे एलिगेशन लगाया हुआ है जो कि कंपनी ने एक्सचेंज को भी इन्फॉर्म कर दिया है। तो इस चीज़ के चलते बाज़ार इसको कैसे रिएक्ट करेगा ये एक देखने वाली बात होगी। ऑब्वियसली न्यूज़ तो कोई सेलिब्रेट करने वाली नहीं है, नेगेटिव न्यूज़ है, तो ज़रूर हैवेल्स इंडिया कल हर किसी के रडार के ऊपर ज़रूर रहेगा। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें रिलायंस इंडस्ट्री, उसी के साथ साथ ARVIND FASHION, ये दोनों कंपनियां रडार के ऊपर रहेगी क्योंकि इसके पीछे का रीज़न है दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं ARVIND FASHION का जो हम लोगों को सेफोरा रिटेल डिवीजन देखने को मिलता था वो उन्होंने बेच दिया है अंबानी के रिलायंस को। ठीक है, रिलायंस को बेच दिया मतलब हम कह सकते हैं जो रिलायंस रिटेल है उसको यहाँ पे बेचते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। तो definitely ARVIND FASHION and Reliance industry, अभी रिलायंस रिटेल अलग से तो लिस्टेड है नहीं, तो रिलायंस इंडस्ट्री की ओर ही फोकस यहाँ पे रखना पड़ता है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे JSW INFRA के ऊपर फोकस रहेगा। क्वार्टर टू के रिजल्ट देखने को मिले थे जिसमें हम लोग को 250 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट भी बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। एंड उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें JSW INFRA, यहाँ पे मरीन ऑयल टर्मिनल कॉर्प की अगर हम बात करें तो उसकी जो एंटरप्राइज वैल्यू है Somewhere around 187 million dollar के आसपास, तो उसमें वो हम लोग को डील होते हुए देखने को मिले, मतलब उसको पूरी तरीके से उन्होंने यहाँ पे खरीद लिया है। तो हम लोग जरूर कह सकते हैं मिडल ईस्ट से रिलेटेड ये सारी चीज़ें हम लोग को होती हुई देखने को मिल चुकी है। तो इस चीज़ के चलते JSW INFRA जो कि अभी अभी हम लोग को आईपीओ के थ्रू बाजार में आते हुए देखने को मिला है, उसके ऊपर भी बाजार का अच्छा खासा फोकस जरूर रहेगा। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें ADANI, तो बाय डिफॉल्ट हर वक्त हर दिन की अगर बात करें रडार के ऊपर यहाँ पे रहता ही है, कुछ ना कुछ तो खबरें आती रहती है, तो ADANI के शेयर्स भी रडार के ऊपर जरूर रख सकते हो। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें क्वार्टर टू के रिजल्ट्स हम लोग को देखने को मिले थे, वेदांता के रिजल्ट्स आए थे सामने, एंड उसी के साथ साथ वेदांता के ओर से एक अच्छा अनाउंसमेंट भी आ रहा है कि शायद से उनको दस हज़ार पाँच सौ करोड़ का लोन यहाँ पे मिल सकता है करके, मिलेगा नहीं मिलेगा वो बात की बात है, बट फिलहाल तो ऐसी खबरें सामने आ रही है। तो वेदांता लिमिटेड के लिए भी फंडिंग एक बहुत बड़ा ऑक्सीजन है, तो माइट भी इस न्यूज़ को भी बाजार थम्सअप दे सकता है, चाहो तो स्टडी कर सकते हो। SBI के नंबर देखने को मिले थे, तो इसको भी आप अपने रडार के ऊपर रख लेना। ओके ओके टाइप के नंबर थे, हम यहाँ पे कह सकते हैं वैसा ही परफॉर्मेंस देखने को यहाँ पे मिला है। एफएल इंडिया के नंबर की बात करें तो यस, काफ़ी इंटरेस्टिंग नंबर देखने को मिले थे, अच्छे नंबर देखने को मिले थे। तो बाजार को ये नंबर अच्छे लगते हैं कि नहीं, ये देखने वाली बात है, तो ज़रूर कल इसको आप स्टडी कर सकते हो। DATA PATTERN के नंबर अच्छे देखने को मिले थे, ये सारे नंबर सैटरडे के दिन हम लोग को देखने को मिले थे, तो ज़रूर इसको भी आप स्टडी कर सकते हो। डिफेंस से रिलेटेड इनका भी अच्छा योगदान देखने को मिलता है। आरती इंडस्ट्री की बात करें तो ऑलरेडी एक्सपेक्टेड था कि नंबर गिरेंगे थर्टी परसेंट या फिर उससे भी ज़्यादा गिरावट होगी, बट गिरावट केवल सत्ताईस परसेंट तक ही देखने को मिली है। मतलब ज़्यादा खराब एक्सपेक्टेशन थी नंबर की, बट उससे कम थोड़ा खराब परफॉर्मेंस देखने को मिला है। तो क्या बाजार इसको थम्स अप देगा, तो एक देखने वाली बात यहाँ पे रहने वाली है। तो चाहो तो आप आरती इंडस्ट्री को भी स्टडी कर सकते हो। OLECTRA GREENTECH की बात करें तो ओके ओके ठीक परफॉर्मेंस रहा है, इनके तो नंबर्स आपको पता ही है। जेनटेक की बात करें, OLECTRA GREENTECH, ये तो मतलब फ्यूचर ओरिएंटेड बिजनेसेस है, इनको मतलब ऐसा ऐसा परफॉर्मेंस रहेगा, फिर सडनली तेजी आएगी, बड़ा कॉन्ट्रैक्ट मिला तो, फिर कुछ नहीं मिलेगा तो नीचे आएंगे, फिर बड़ा कॉन्ट्रैक्ट मिला तो भागेंगे। तो इस प्रकार का परफॉर्मेंस इनका रहता है। आप पाँच साल का भी डेटा से अनुमान यहाँ पे लगा सकते हो। नंबर्स की बात करें तो जैसे जैसे इनको कॉन्ट्रैक्ट्स मिलेंगे वैसे वैसे रिएक्शन देखने को यहाँ पे मिल जाता है। कंपनी में काबिलियत बहुत कमाल का है एंड खास करके स्टेट गवर्नमेंट के ओर से इनको बहुत सारे मल्टीपल बड़े बड़े ऑर्डर्स मिलते रहते हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें फ्राइडे के दिन, जिसने ऑलरेडी दो ढाई परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी दिखाई थी रेमंड, इसके पीछे का रीज़न पता है, यस रेमंड ने एक कंपनी खरीद ली है, इसके चलते वो इलेक्ट्रिक व्हीकल कंपोनेंट्स में एंट्री कर रहे हैं। उसी के साथ साथ डिफेंस, स्पेस, एरोस्पेस इस सेगमेंट में भी वो एंट्री यहाँ पे कर रहे हैं। मैंने उस वक्त वीडियो बना के आपको ये सवाल पूछा था कि बिटवीन द लाइंस इसका अर्थ क्या है, कि इन्होंने इस कंपनी में खरीद इन्वेस्टमेंट करके क्या बताने की कोशिश कर रहे हैं। तो बिटवीन द लाइंस बहुत सारे लोगों ने सही जवाब दिया था कि यस, कि electric vehicle, defence, space, aerospace ये ऐसे सेगमेंट है जिसमें बढ़ावा फ्यूचर में हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। मतलब ये ऐसे सेक्टर्स है जहाँ पे बहुत सारे बड़े-बड़े कॉन्ट्रैक्ट्स आएंगे, बड़ा-बड़ा डील होते हुए देखने को मिलेगा, बड़ा बिजनेस आप वहाँ पे कर सकते हो। एंड वहाँ पे अगर आपने मार्केट लीडरशिप गेन कर ली तो आपके मतलब जो कंपनीज है उसमें ज़बरदस्त परफॉर्मेंस हम लोग को होते हुए देखने को मिल सकता है। तो हर कोई इस स्पेस में एंटर करने की कोशिश कर रहा है, जिसमें रेमंड लिमिटेड भी हम लोग को एंटर करते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है, जहाँ पे उसने, उन्होंने एक कंपनी को खरीदा, कितना लिटरली सिक्स एट्टी करोड़ के आसपास वो हम लोग को डील होते हुए देखने को यहाँ पे मिली है।
सो ज़रूर ये कंपनियाँ रडार पे रहेंगी। GUJARAT FLUORO की बात करें, इनके नंबर वैसे तो एक्सपेक्टेड थे, इनके जो कॉम्पिटिटर है एसआरएफ की बात करें, नवीन फ्लोरिन की बात करें, वैसे थकेला नंबर देखने को मिले थे, इनके भी वैसे नंबर है। बट जैसे कि आरती इंडस्ट्री में कैसे एक्सपेक्टेड था कि ख़राब नंबर आना चाहिए, तो ख़राब से थोड़ा ख़राब, मतलब कितना था आरती इंडस्ट्री का माइनस थर्टी आना चाहिए, बट माइनस ट्वेंटी सेवन देखने को मिला। बट GUJARAT FLUORO की बात करें, यहाँ पे भी एक्सपेक्टेड था कि ख़राब आएगा करके, बट वो ख़राब से भी ख़राब आया है। तो क्या कल बाज़ार इस चीज़ के चलते और नेगेटिव रिएक्शन देगा, ये देखना एक इंटरेस्टिंग पार्ट रहेगा। वैसे देखा गया GUJARAT FLUORO ये कोई ख़राब कंपनी नहीं है, बट येस थोड़ा सा माहौल यहाँ पे केमिकल सेक्टर में बिगड़ा हुआ है ग्लोबल लेवल पे, तो वो एक नेगेटिव इंपैक्ट देखने को मिल सकता है। तो कल क्या बाजार इसको नेगेटिवली यहाँ पे लेगा, ये एक देखने वाली बात ज़रूर रहेगी। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे फ्राइडे के दिन के कुछ सितारे, ZOMATO, ZOMATO ने फ्राइडे के दिन सबको चौंकाया था क्योंकि ब्लिंकिट ने कमाल का परफॉर्मेंस दिखा दिया। इस चीज़ के चलते इनका जो प्रॉफिट है वो 36 करोड़ तक चला गया। इनके जो गोल्ड मेंबरशिप वाले जो कस्टमर्स है वो 38 लाख के आसपास हम लोग को जाते हुए देखने को मिले हैं। एंड इसी चीज़ के चलते ZOMATO सेकंड कंजिक्यूटिवली क्वार्टर में हम लोग को प्रॉफिट दर्ज करते हुए देखने को मिला है। अनुमान था 13-12 करोड़ का प्रॉफिट रहेगा, लोएस्ट लेवल पे 10 करोड़ का एक्सपेक्टेशन था, बट एक्चुअल में प्रॉफिट 36-38 करोड़ के रेंज में आ गया। तो इसलिए आउट ऑफ सिलेबस प्रॉफिट दिखाया कंपनी ने, तो तेज़ी भी आउट ऑफ सिलेबस देखने को मिली, 9 से 10% की तेज़ी देखने को यहाँ पे मिली है। अगेन कहना चाहूँगा, तेज़ी देखकर डिसीजंस लेने नहीं होते। अगर आपको लगता है ZOMATO का बिजनेस अच्छा है तो उस हिसाब से आप अपना डिसीजन ले सकते हो। LAXMI ORGANIC की बात करें, फ्राइडे के दिन अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया था, क्या कल के दिन भी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाएंगे, ये देखने वाली बात होगी। ANGEL ONE की बात करें, इन्होंने तो एक कंपनी को यहाँ पे एक्वायर यहाँ पे किया था, जेन जी को टारगेट करने के लिए, नए टाइप के जो टेक्नोलॉजी वाली कंपनीज है, तो इसका जो फ़ायदा है उनको तो फ्राइडे के दिन मिला था, तो क्या कल के दिन भी ये तेज़ी बरकरार रहेगी, ये एक देखने वाली बात रहेगी। टाटा मोटर की बात करें, इनके नंबर्स को बाजार ने फ्राइडे के दिन ओके ओके रिस्पांस दिया, डेढ़ परसेंट की तेज़ी देखने को यहाँ पे मिली थी, तो क्या कल यहाँ पे टाटा मोटर में क्या ये तेज़ी बरकरार रहेगी, ये देखने वाली बात रहेगी। KPI GREEN ENERGY, इनको भी एक सोलर पावर का यहाँ पे प्रोजेक्ट मिल गया, इसके चलते तेज़ी देखने को यहाँ पे मिली थी। तो मतलब ये देखना रहेगा कि फ्राइडे के दिन जिन्होंने धूम मचाई थी, तो क्या ये कल के दिन भी धूम मचाएंगे। देन डॉक्टर लाल पाथ लैब में बहुत दिनों के बाद अच्छी तेज़ी देखने को मिली थी बिकॉज ऑफ उनके नंबर अच्छे देखने को मिले एंड ब्रोकर्स ने उनके टारगेट को अभी तक रिवाइज नहीं किया, मतलब अच्छा ही यहाँ पे बोला है कि ये परफॉर्मेंस इनका चलता रहेगा करके। सो कल के दिन ये भी देखने वाला स्टॉक रहेगा। SUZLON ENERGY की बात करें, अपर सर्किट लगते हुए देखने को मिला है, नंबर्स कंपनी के अच्छे ही देखने को यहाँ पे मिले थे एंड उसके बाद ये सर्किट देखने को मिला। ORIENT GREEN POWER में भी सेम वैसा ही सिनेरियो देखने को मिला है, बट येस ये छोटी कंपनी है, पेनी टाइप के स्टॉक है, हम ऐसा यहाँ पे बोल सकते हैं। यहाँ पे ज़बरदस्त एकदम तेज़ी मंदी जैसी चीज़ें देखने को मिल जाती है, मतलब भागेंगे तो एकदम तीन सौ चार सौ परसेंट एंड गिरेंगे तो सीधा आधा या फिर उससे भी ज़्यादा गिरावट यहाँ पे हो सकती है। आप इनके पुराने चार्ट पैटर्न देखोगे तो उससे आपको एक अनुमान आ जाता है कि ये कंपनियाँ कैसे चलती है। देखिए इसके बीच में भी ऐसे रॉकेट बना था, फिर ऐसे नीचे आया था, तो फंडामेंटली स्ट्रांग नहीं रहती है कंपनियाँ, वीक रहती है। बट कोई बात नहीं, ग्रीन एनर्जी ये जो सेगमेंट है, ग्रीन पावर की बात करें, इसमें अच्छा स्कोप देखने को मिला है कि छोटे छोटे कंपनीज को भी बिजनेस मिलते हुए देखने को मिल रहे हैं। टाइटन ने अच्छे नंबर दिखाए थे फ्राइडे के दिन, ड्यूरिंग द मार्केट ही दिखाए थे एंड इसी चीज़ का जो रिवॉर्ड है फ्राइडे के दिन इनको मिलते हुए देखने को मिला था। ऑलरेडी स्टॉक टॉप लेवल पे है और अच्छे नंबर दिखाए तो और अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिला है, तो क्या इस परफॉर्मेंस को क्या वो बरकरार रखते हैं, ये एक देखने वाली इंटरेस्टिंग बात कल के दिन यहाँ पे देखने वाली ज़रूर रहेगी।
Then IEX के नंबर भी हम लोग को फ्राइडे के दिन देखने को मिले थे, तो बाजार का जो रिएक्शन था फ्राइडे मतलब उसके पहले देखने को मिले थे, बट येस बाजार ने इसको थम्स अप दिया था। तो ये कुछ स्टॉक्स हमेशा हमारे रडार के ऊपर रहते हैं। एंड सबसे ज़्यादा interesting sector Nifty realty, yes इसमें हम लोग को एक जोश वापस कमबैक होते हुए देखने को मिल रहा है। बहुत समय के बाद NIFTY REALTY में एक अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है, जो कि आप देख सकते हैं पाँच दिन में दस परसेंट इंडेक्स भागा है, महीने भर में साढ़े नौ परसेंट, छः महीने में फोर्टी टू, साल भर में 43 एंड पाँच साल में लगभग 200 परसेंट। यस, इंडेक्स की बात हो रही है एंड बिल्कुल टॉप लेवल पे जाते हुए देखने को मिल रहा है। तो इसीलिए रियल इस्टेट से जुड़े हुए जितने भी कंपनीज है उनके ऊपर तो बहुत ही एकदम आपका कमाल का फोकस रहना चाहिए, ठीक है। तो आप उनको भी यहाँ पे इंडिविजुअल स्टडी कर सकते हैं। इवन दो आपको NIFTY रियल इस्टेट में ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं होगा प्रॉपर्टीज़ वाले स्टॉक्स में, बट उससे जुड़े हुए जो बाकी कंपनीज है उनको आप लोगों ने ज़रूर फोकस में रखना चाहिए। जैसे ऑटो कम ऑटो सेक्टर अच्छा करता है तो ऑटो कंपोनेंट वाली एंसिलरी वाली कंपनियां अच्छी करती है, तो वैसे ही ये सेगमेंट में भी हम लोग को उसी प्रकार का बढ़ावा देखने को मिल सकता है। तो ज़रूर ये एक देखने वाली बात रहेगी, क्या NIFTY REALTY कल के दिन भी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाएगा या नहीं दिखाएगा। सो ठीक है दोस्तों, जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे सारे कवर कर लिए। वीडियो अच्छा लगा होगा तो चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हो। एंड नो डाउट आज के दिन मैच था तो हर कोई मैच देखने में बिजी था, तो आज के दिन के जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोस है किसी को भी मिस मत करना, सबके लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में देखे रखे हुए हैं, आप चाहो तो उनको भी स्टडी कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं कल, तब तक के लिए बाय बाय।